हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नए dax अपडेट के बारे में, और इस अपडेट से काफ़ी इंटरव्यूज़ के क्वेश्चंस भी चेंज हो जाएंगे, क्योंकि जब हम पहले बात करते थे कि हमारे पास जो है इवैल्यूएशन कॉन्टेक्स्ट के अंदर कितने कॉन्टेक्स्ट हैं, हम बात करते थे रॉ कॉन्टेक्स्ट की और फिल्टर कॉन्टेक्स्ट की, लेकिन अब एक नया कॉन्टेक्स्ट आ गया है जिसे हम बोलते हैं विजुअल लेवल कॉन्टेक्स्ट। ये कॉन्टेक्स्ट क्या है आगे हम बात करेंगे। इससे पहले इसमें इस कॉन्टेक्स्ट से रिलेटेड कुछ कैलकुलेशन भी अपडेट हुई हैं, और ये कैलकुलेशन जो मैंने टेस्ट किया है लगता है कि काफ़ी ईजी है कंपेयर टू जब हम dax में करते थे। यानी कि अगर ये काफ़ी ईजी कैलकुलेशन है और एक न्यू पर्सन भी आराम से इजीली कर पाएगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसको अंडरस्टैंड करना, क्योंकि आप इजीली जो है अगर आप एक कैरियर के स्टार्टिंग में ही हैं तो इजीली जो है कैलकुलेशन क्रिएट कर पाएंगे। सबसे पहले समझते हैं कि ये कैलकुलेशन डिफरेंट है या ईजी है या हार्ड है, फिर हम इस कॉन्टेक्स्ट पर आएंगे। तो सबसे पहले इसे हमें जो है, क्योंकि ये एक प्रीव्यू फीचर है, हमें इसे इनेबल करना पड़ेगा अपने डेस्कटॉप में। यहाँ पर ये फाइल ओपन है और इसमें हम इनेबल कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें जाना पड़ेगा फाइल में और ऑप्शंस एंड सेटिंग्स और ऑप्शंस पर, और एक नया डायलॉग ओपन होगा और इसके प्रीव्यू फीचर्स में जा करके हमें मिल जाएगा, नीचे आएंगे थोड़ा सा, विजुअल कैलकुलेशन। ये ऑलरेडी हमारी ऑन है, अगर आपके में ये ऑफ होगी इसे ऑन कर लेना है और ओके करना है। क्लिक करने के बाद आपको रिस्टार्ट करनी पड़ेगी power bi की फाइल, फिर ये आपका इजीली वर्क करेगा। ठीक है, तो हमने एक यहाँ पर सिंपल जो है एक डेटा सेट कनेक्ट कर रखा है जो आप इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर अगर जाएंगे, ठीक है, तो ये टेस्ट सेट ही है जो आपको हर power bi की फाइल में मिल जाएगा। अब एक हम एक क्रिएट कर लेते हैं एक सिंपल सी मैट्रिक्स। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे एक मैट्रिक्स ड्रैग की है और इसमें मैं ईयर एंड क्वार्टर ड्रैग कर देता हूँ। ठीक है, तो ईयर एंड क्वार्टर ड्रैग हो गया इसके अंदर, और अब एक कैलकुलेशन यहाँ पर डाल देता हूँ। तो इसके अंदर मैंने ऑलरेडी एक टोटल सेल्स की कैलकुलेशन की हुई है, ये कुछ नहीं है, ये है sum of the sales. Okay, और इसको मैं यहाँ पर ड्रैग कर देता हूँ। अब देखेंगे यहाँ पर ये कैलकुलेशन आ गई है। तो अब अगर हम इसकी प्रीवियस वैल्यू देखना चाहें, यानी अगर हम कहेंगे कि प्रीवियस क्वार्टर की क्या वैल्यू है, और या हम कहें कि प्रीवियस ईयर की क्या वैल्यू है, तो उसे हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, राइट। प्रीवियस के अब आप देखेंगे ध्यान से, मैंने यहाँ पर एक और सेल्स का मेजर बनाया हुआ है, ठीक है, कैलकुलेट सेल्स, और डेट एड से मैंने -1 मंथ गया हूँ, मुझे मंथ नहीं चाहिए, यहाँ पर मुझे चाहिए क्वार्टर। ठीक है, -1 क्वार्टर। लेकिन यहाँ पर मैंने डेट टेबल नहीं बनाई है, तो मुझे ऑब्वियसली वो डेट टाइम मेंटेनेंस के लिए डेट टेबल कंपलसरी है। ओके, तो मुझे क्या करना होगा, यहाँ पर एक डेट टेबल क्रिएट करनी होगी। तो फटाफट से मैं क्रिएट कर लेता हूँ, आप फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं।
ओके, तो ये मैंने एक टेबल कनेक्ट कर ली है, क्रिएट कर लिया सॉरी, और इसे मैं कनेक्ट कर देता हूँ, रिलेशनशिप क्रिएट कर लेता हूँ और इसे मार्क कर देता हूँ ऐसे date table, quarter and month. Okay, तो अब ये टेबल हमारी रेडी है। तो जो प्रीवियस सेल्स वाला जो मेजर है उसे हम थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। डेट ऐड, डेट टेबल की डेट, इंटरवल -1 ले रहे हैं और यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन है सेलेक्ट करने के लिए कि हम डे जाना चाहते हैं, हम मंथ जाना चाहते हैं, क्वार्टर जाना चाहते हैं या ईयर जाना चाहते हैं। तो अभी हम यहाँ पर मंथ ले लेते हैं। ये क्लोज, ये क्लोज, राइट। अब आप देख पाएंगे इजीली मंथ की मंथ में सेल्स आ रही है। लेकिन अगर हम क्वार्टर लेवल पर देखेंगे तो जैसे हम इस क्वार्टर लेवल देख रहे हैं तो ये जो सेल्स है आप देखेंगे थोड़ा सा डिफरेंस है कि वो एक मंथ का डिफरेंस है, यानी क्वार्टर लेवल पर जो ये कैलकुलेशन दे रहा है हम इसे प्रीवियस सेल्स नहीं कह सकते क्योंकि ये प्रीवियस मंथ की ही सेल है। तो इसके लिए हमें अगर हम एक dax में लिखेंगे तो हमें हर स्कोप के लिए यानी कि मंथ लेवल के लिए, क्वार्टर लेवल के लिए एंड ईयर लेवल के लिए तीन डिफरेंट मेजर्स क्रिएट करने पड़ेंगे और तीनों डिफरेंट मेजर्स को सिलेक्ट करके कि is in scope month है तो ये वाला मेजर मंथ वाला, और is in scope quarter है तो ये मंथ वाला, और ईयर है तो ये वाला कैलकुलेशन आप मेजर जो है सिलेक्ट स्विच करवाना पड़ेगा राइट नॉर्मल dax में। लेकिन ये क्या यही कैलकुलेशन हम करके देखते हैं विजुअल लेवल कैलकुलेशन से, जब वो कितना हार्ड होता है कितना ईजी रहता है, ठीक है। तो इसके लिए जो हमने पहले लिखा है एक प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग चाहिए कि आप काफ़ी समय से वीडियोस फॉलो कर रहे हैं तो आपको मालूम होगा कि डेट से हम पिछले प्रीवियस मंथ कैसे निकाला जा सकता है, क्वार्टर वीक कैसे निकाला जा सकता है, ठीक है। कैलकुलेशन के बाद हमें किस हायरार्की पर क्या मेजर शो करवाना है वो हमें स्विच करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम एक विजुअल लेवल कैलकुलेशन करना चाहते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर 3 डॉट्स पर जाऊंगा उस विजुअल में और मुझे मिलेगा यहाँ पर न्यू कैलकुलेशन। मैं इसे क्लिक करूंगा तो एक नई विंडो ओपन हो जाएगी कुछ इस तरह से, जिसमें ऊपर का जो पार्ट है वो हमारा विजुअल है और नीचे के पार्ट में वो कैलकुलेशन हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कैलकुलेशन है। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि प्रीवियस सेल्स ही कर दिया है, मैं इसको विजुअल लेवल कर देता हूँ ताकि कुछ कंफ्यूजन ना हो। अब यहाँ पर एक फंक्शन है हमारा प्रीवियस, ठीक है। अब इस प्रीवियस में मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर सकता हूँ, क्योंकि देखिए जो विजुअल लेवल कैलकुलेशन है वो एक नए कॉन्टेक्स्ट पे काम करते हैं जिसे हम बोलते हैं विजुअल कॉन्टेक्स्ट। तो इसमें हम वही एक्सेस कर सकते हैं जो उस विजुअल के अंदर है। वो सारे फील्ड जो इस विजुअल में नहीं है उन्हें हम नहीं एक्सेस कर सकते, वो सारे फील्ड जो इस विजुअल में है वही हम सेलेक्ट कर सकते हैं, चाहे वो रॉ हो, कॉलम हो या कोई मेजर हो। देख पा रहे होंगे आप कि मंथ है, प्रीवियस सेल्स है, क्वार्टर है, टोटल सेल्स है, ईयर है। तो हम चाहते हैं previous of total sales, bracket close, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं है। प्रीवियस एंड टोटल सेल्स, मैंने इसको ओके किया। अब बैक टू रिपोर्ट। अब देखिए, अब ध्यान से रिपोर्ट को देखिए, और जो हमने प्रीवियस का जो हमने मेजर बनाया था dax में वो भी देखो यहाँ पर सिमिलर आ रहा है, राइट। लेकिन अब ध्यान से देखिए क्वार्टर लेवल पर, क्वार्टर लेवल पर क्वार्टर 2 4 पर हमारी वैल्यू क्या आ रही है, प्रीवियस वाली वैल्यू ये वाली देखेंगे आप, इसके पहला वाला क्वार्टर, क्वार्टर 3 की जो वैल्यू है वही आ रही है। और ईयर लेवल पर देखेंगे आप 2014 की वैल्यू क्या आ रही है, 264, तो 2014 का प्रीवियस 2013 उसकी वैल्यू क्या है 264, करेक्ट आ रही है। यानी कि अगर हम क्वार्टर लेवल पर देख रहे हैं तो यहाँ पर प्रीवियस का मतलब हुआ प्रीवियस क्वार्टर, अगर हम मंथ लेवल पर देख रहे हैं तो प्रीवियस का मतलब हुआ प्रीवियस मंथ, और अगर हम डे लेवल देखेंगे तो प्रीवियस का मतलब हो जाएगा डे। लेकिन ऐसा सीन है, यानी यहाँ पे ऐसा दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में इस कॉन्टेक्स्ट में ऐसा होता नहीं है, वो हम समझते हैं। यहाँ पर अगर मैं इस ईयर और क्वार्टर को देख लूँ तो आप देखेंगे इसे मैंने यहाँ पर सिर्फ दो ही कॉन्टेक्स्ट लिए हैं, क्वार्टर एंड मंथ। तो सबसे ऊपर क्वार्टर है और उसके नीचे हमारे मंथ्स हैं। तो आप प्रीवियस वाली कैलकुलेशन देखेंगे तो इस क्वार्टर 1 के फैब में जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है इसके प्रीवियस वाली, यानी प्रीवियस मंथ क्या हुआ ये वाला, देखेंगे ये नंबर जो है इस नंबर के सिमिलर आ रहा है। हम कह सकते हैं कि प्रीवियस मतलब प्रीवियस मंथ, राइट। लेकिन क्वार्टर का मैं देखेंगे तो प्रीवियस क्वार्टर, ठीक है, सेम आ रहा है। अगर हम इसको स्विच भी कर दें, मंथ ऊपर क्वार्टर नीचे, और अब अगर हम देखेंगे तो इसकी जो वैल्यू आ रही है ये वाली, वो कहाँ से आ रही है, देखिए अब यहाँ पर क्वार्टर 1 की जो वैल्यू है ये है, क्वार्टर 2 की वैल्यू है ये, लेकिन यहाँ पर क्या आ रही है ये पहली वैल्यू सेम। तो यहाँ पर कोई डिफरेंस नहीं दिखाई दे रहा है आपको कि मंथ ऊपर रखें या क्वार्टर रखें, वो प्रीवियस मंथ अगर लेवल, यानी वो लेवल दिख रहा है, अगर मंथ लेवल है तो मंथ, और अगर क्वार्टर लेवल है तो क्वार्टर। इसी तरीके से देखो मैंने अभी मंथ और ईयर निकाल दिए हैं और अब मैं यहाँ पर ड्रा कर रहा हूँ कंट्री और सेगमेंट, सेगमेंट को भी रॉ में डालता हूँ। अब आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो फ्रांस है, फ्रांस की जो प्रीवियस की जो वैल्यू आ रही है वो ये आ रही है। ये देखो यहाँ पर सेल्स जो है वो मंथली रहने वाली है, लेकिन जो हमने विजुअल लेवल कैलकुलेशन की है वो प्रीवियस, वहाँ पर ईयर वीक का जो है कॉन्सेप्ट जो खत्म हो चुका है, वो प्रीवियस वैल्यू दे रहा है उस टेबल की, यानी कि उस विजुअल की, कि जो फंक्शन प्रीवियस था वो प्रीवियस वैल्यू दे रहा है। अब देखेंगे फ्रांस की जो वैल्यू है वो है ये वाली, इससे पहले फ्रांस के ऊपर क्या है, फ्रांस के ऊपर है कनाडा, तो फ्रांस पर जो कनाडा है, कनाडा की जो टोटल सेल्स की वैल्यू है वो यहाँ पर आ रही है। इस तरह से आप ध्यान से देखेंगे तो नंबर्स, जर्मनी के नंबर में ऊपर फ्रांस है, मैक्सिको के नंबर्स ये। अब देखिए जनवरी जो मैक्सिको का नंबर है 2, जो इस नंबर को याद कीजिए 23505 नंबर, और मैं इसको शॉर्ट कर देता हूँ, ठीक है, मैं इसको शॉर्ट कर दिया। अब देखिए मैक्सिको नंबर क्या वो आ रहा है, मैक्सिको नंबर ऑफ डिफेंस आ रहा है, क्योंकि मैक्सिको अब लेके आ रहा है यूएसए की सेल्स, राइट। यानी कि अगर मैं इसको शॉर्ट करूं तो जो विजुअल लेवल जो कॉन्टेक्स्ट है वो भी यहाँ पर चेंज हो जाता है। तो अगर विजुअल लेवल कॉन्टेक्स्ट चेंज हुआ तो प्रीवियस का जो है मतलब बदल जाता है, क्योंकि करंट लाइन के हिसाब से प्रीवियस वाली वैल्यू है ऊपर वाली। तो अगर मैं शॉर्ट कर देता हूं तो अगर वो जो सीरीज वो चेंज हुई तो प्रीवियस की वैल्यू हो जाएगी डिफरेंट। इसी तरीके से अगर मैंने ईयर लेवल भी लिया हुआ है और अगर मैं उसको शॉर्ट कर दूं, हाईएस्ट टू लोएस्ट कर दूं, तो प्रीवियस के मतलब फिर वो नेक्स्ट आने लगेगा। वो देख रहा है, उसको इस बात से मतलब नहीं है कि अगर मैं प्रीवियस देख रहा हूं और मंथ में हूं तो प्रीवियस मंथ ही है उसका मतलब। उसका मतलब यह है कि उस कॉन्टेक्स्ट में उससे ऊपर क्या वैल्यू है, राइट। देखो इस बात को दोबारा टेस्ट करते हैं। हमने लिया क्वार्टर और ईयर, ठीक है। अभी यहाँ पर बिल्कुल सिंपल सा दिखाई दे रहा है, सॉरी मैं यहाँ पर ईयर जो है, ईयर हम ड्रैग करते हैं यहाँ पर। देखिए अभी क्वार्टर लेवल पर देखेंगे आप तो जो प्रीवियस जो वैल्यू दिखा रहा है वो क्या दिखा रहा है, प्रीवियस क्वार्टर की, और ईयर में जो वैल्यू आ रही है वो प्रीवियस, यानी कि 2013 में ब्लैंक आ रहा है, 2014 में 2013 की वैल्यू आ रही है, तो हम कह सकते हैं हाँ ये प्रीवियस है। लेकिन अगर हम इसको शॉर्ट कर दें, ठीक है, तो मैं इसको शॉर्ट कर देता हूँ। अब देखो 2014 ऊपर हो गया, लेकिन अगर हम 2014 का प्रीवियस देखें तो 2013 ही है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे वो नहीं है, यहाँ पर ब्लैंक आ रही है। लेकिन 2013 में जो वैल्यू आ रही है वो 2014 की आ रही है, यानी कि यहाँ पर प्रीवियस का मतलब बदल गया। तो यहाँ पर आप समझ रहे होंगे कि जो यहाँ पर प्रीवियस का मतलब है वो उस कॉन्टेक्स्ट से डिफाइन करता है जो कि एक नया कॉन्टेक्स्ट है, इसका नाम है विजुअल कॉन्टेक्स्ट। इस पर हम और आगे भी समझेंगे। तो एक छोटा सा पॉइंट है जो आपको क्लियर हो गया होगा ऑब्वियसली। अब कुछ और फंक्शन देखते हैं, राइट। प्रीवियस समझ लिया हमने, प्रीवियस के अलावा एक फंक्शन और है नेक्स्ट। तो जिस तरह से प्रीवियस कैलकुलेशन दे रहा है उस तरह से नेक्स्ट कैलकुलेशन देगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर एक और क्रिएट करते हैं नेक्स्ट सेल्स। तो यहाँ पर फंक्शन है हमारे पास नेक्स्ट, और ऑब्वियसली हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे टोटल सेल्स को और ओके करेंगे और बैक टू रिपोर्ट। जिस तरह से प्रीवियस की वैल्यू दिखा था अब वहां पर वो नेक्स्ट की वैल्यू दे रहा है। देखेंगे आप क्वार्टर 3 में, इसको मैं शॉर्ट कर देता हूँ, क्वार्टर 3 में प्रीवियस की जो वैल्यू है वो है 226 क्वार्टर 2 की, और नेक्स्ट की वैल्यू है 296 क्वार्टर 3 की, यानी कि वो है शिफ्ट होगा प्रीवियस और क्वार्टर बेस्ड ऑन जो कि सेलेक्ट विजुअल में क्या दिख रहा है, विजुअल में क्या दिख रहा है उसके हिसाब से सिलेक्शन होगा कि प्रीवियस या नेक्स्ट। इसी तरह से दो और फंक्शन है, फर्स्ट एंड लास्ट, तो वो भी जो कॉन्टेक्स्ट रहेगा वहां पर वो भी विजुअल का ही रहेगा, यानी विजुअल में फर्स्ट क्या है, विजुअल में लास्ट क्या है, ठीक है। तो उन कैलकुलेशन को भी यहाँ पर हम कैच करते हैं, फिर कुछ कैलकुलेशन करके देखेंगे। थ्री डॉट्स पर जाएंगे, न्यू कैलकुलेशन, आप यहाँ देखेंगे फर्स्ट सेल्स, तो यहाँ पर ये फंक्शन ऑब्वियसली है फर्स्ट, और यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेंगे सेल्स, ब्रैकेट क्लोज और ओके, बैक टू रिपोर्ट। अब देखेंगे यहाँ पर जो फर्स्ट है यानी कि क्वार्टर 2013 का जो क्वार्टर 3 है उसकी वैल्यू जो है सभी जगह पर रिपीट हो रही है। लेकिन अगर मैं इसको शॉर्ट कर दूं तो आप देखेंगे फर्स्ट सेल्स की जो वैल्यू है सब जगह चेंज हो जाती है, क्योंकि अब जो फर्स्ट वैल्यू है वो है 2014 का क्वार्टर 4, ये वाली। इस तरीके से अगर मैं अभी 297 है वैल्यू, अगर मैं ईयर नीचे कर देता हूँ, क्वार्टर ऊपर कर देता हूँ, तो अब देखेंगे कि फर्स्ट सेल्स की जो वैल्यू है वो चेंज हो जाती है। ईयर लेवल पर अलग है, मंथ लेवल पर अलग है। ईयर लेवल पर क्या है, ये जो वैल्यू है वो फर्स्ट की है, यानी कि फर्स्ट क्वार्टर की वैल्यू जो कि ये है, और ये जो वैल्यू है वो है फर्स्ट ईयर की वैल्यू, ये वाली, क्योंकि शॉर्टिंग ऑर्डर से क्वार्टर 4 का 2014 ही सबसे पहले आ रहा है, ये वैल्यू भी, ये वाली वैल्यू भी सब जगह पर रिपीट हो रही है। तो अगर इसी तरह से फर्स्ट को लास्ट कर दूं तो वो ये लास्ट वाली वैल्यू ही सब जगह रिपीट होगी। यानी कि हम अगर परसेंटेज निकलवाना चाहते हैं, फर्स्ट वैल्यू के साथ कंपेयर करना चाहते हैं या लास्ट वैल्यू के साथ कंपेयर करना चाहते हैं, वो हम इससे आराम से निकाल सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कि कुछ टेम्पलेट्स क्या है जो ऑलरेडी जो है बिल्ट इन टेम्पलेट्स हैं, जो हम इजीली क्रिएट कर सकते हैं इसमें, ठीक है। सबसे पहले अगर हम कोई एक न्यू कैलकुलेशन करते हैं तो यहाँ पर मुझे एक फंक्शन का साइन दिखाई देगा, जो आप यहाँ देख सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास कई सारी कैलकुलेशन यहाँ पर आ जाती हैं जो कि ऑलरेडी बिल्ट इन है। जैसे रनिंग सम, रनिंग सम हो गया हमारा एक तरह से क्युमुलेटिव टोटल, ठीक है। तो हम रनिंग सम पर क्लिक करते हैं, देखेंगे अब एक पैटर्न बना हुआ है, यानी ये जो फंक्शन है रनिंग सम ये वर्क करेगा मूविंग टोटल निकालने के लिए। तो देखो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, सिर्फ हमें फील्ड डालनी है और वो मूविंग टोटल निकाल देगा, क्योंकि जो किस शॉर्ट में है, यानी किस उसे असेंडिंग करना है डिसेंडिंग करना है वो उसको पता है, क्योंकि वो अब विजुअल कॉन्टेक्स्ट को ध्यान में रख रहा है। इसलिए हमें देखने में लग रहा है ईजी है, लेकिन dax में हमें वो कॉन्टेक्स्ट भी बनाना पड़ता है कि किस तरह से फिल्टर कॉन्टेक्स्ट में वो वैल्यू शॉर्ट होंगी और तब हम उसमें वैल्यू ऐड करते जाएंगे। क्या तो इस फील्ड की जगह चेंज करना है हमें, जो फील्ड हमें दी हुई है, तो वो फील्ड है टोटल सेल्स, और मैं ओके करता हूँ। अब देखेंगे ध्यान से, देखिए ये नंबर वैल्यूज है, अब ये वैल्यूज यहाँ पर जुड़ गई है, अब ये इसमें जुड़ गई है, ये ऐड होती जा रही है लगातार, राइट। ये लास्ट में नंबर उसका ऐड हो गया। इस तरह से ईयर लेवल पर देखेंगे तो ये वैल्यूज है, इसमें ये वैल्यू ऐड हो गई, अब ये वैल्यू आ गई, राइट। एक तरह से क्युमुलेटिव टोटल है। इसके अलावा कुछ और ऑप्शंस हैं, देखते हैं। moving average, तो moving average पर क्लिक करेंगे तो इसने अब फील्ड दे दी हमको कि moving average जो है कितना निकालना है, फील्ड दे दी और विंडो साइज दे दिया। अब जो फील्ड तो वही है सिंपल कि कौन सी फील्ड हम लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर है हमारा टोटल सेल्स, और जो विंडो साइज है वो है कितना आप मूविंग रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे moving average डेली एवरेज का मतलब नहीं है, यहाँ पर मंथली एवरेज से कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर ईयरली लेवल से भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कि वो किस कॉन्टेक्स्ट में विजुअल में है। तो यहाँ पर मैं मान लीजिए मैं 3 डाल देता हूँ, तो अभी हम ये नहीं कह सकते कि 3 मंथ का ये डेली एवरेज है। अगर ये क्वार्टर लेवल पर है तो 3 क्वार्टर्स का moving average हो जाएगा, अगर ये ईयर लेवल पर है तो 3 ईयर्स का हो जाएगा, और अगर ये डे लेवल पर है तो 3 डे का हो जाएगा। ऑटोमेटिकली वो चेंज हो जाएगा उस कॉन्टेक्स्ट में। क्योंकि इसी कैलकुलेशन अगर आप dax पर करना चाहेंगे तो काफ़ी हार्ड लगेगी आपको अगर ऐसे बिगिनर। अब कुछ और पैटर्न है जो आप उसमें अपने आप खेल सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर एक और कैलकुलेशन लूँ, इसके अलावा देखिए अब आता है हमारा परसेंटेज ऑफ पेरेंट और ये चिल्ड्रन वाला। उसके बाद ये जो चार फंक्शन हैं वो आपने पहले ही पढ़ लिए हैं कि प्रीवियस के हिसाब से कैसे कैलकुलेशन करनी है। देखिए मैं प्रीवियस पर क्लिक करूँ तो देखिए कुछ सिंपल कुछ नहीं है, फील्ड है जिसमें माइनस करना है प्रीवियस फील्ड को, यानी प्रीवियस फंक्शन हम पढ़ चुके हैं। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर जाऊँ नेक्स्ट वाला, अगर मैं इसको तो नेक्स्ट फील्ड के साथ कैलकुलेशन है, और अगर मैं इसको सेम कर दूँ प्रीवियस के साथ तो सेम वही आ गया हमारा।
अब ये जो कैलकुलेशन बची थी हमारी परसेंटेज ऑफ पेरेंट के साथ कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो मैं जब इस पर क्लिक करूँ तो अब देखेंगे यहाँ पर कि जो ये फंक्शन तो ठीक है, डिवाइड करना है इसको, लेकिन ये जो फंक्शन है कोलैप्स, यानी पेरेंट निकालने के लिए हम कोलैप्स करेंगे, चाइल्ड निकालने के लिए हम एक्सपैंड करेंगे। ये थोड़ा डीप डाइव रहेगा, इसके लिए हम इसको नेक्स्ट वीडियोस में कवर करेंगे। आज की वीडियो में इतना ही है। कोई भी क्वेश्चन रहता है आपको मुझे आप कमेंट कर सकते हैं नीचे, ठीक है। कैसी लगी आपको ये वीडियोस? मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर हम अंडरस्टैंड कर रहे होंगे कि विजुअल कॉन्टेक्स्ट और डीप में क्या है और एक्सपेंड और कोलैप्स क्या चीज़ है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप मुझे कनेक्ट करना चाहते हैं, टॉप मेट का जो है लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप मेरा टाइम बुक कर सकते हैं वहाँ पर। जब तक आप ये दो कूल वीडियोस देख सकते हैं। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.